जनरल वन स्वागत है आपका Vnation111 के एक नए एपिसोड में, जहां आपके लिए लेकर आते हैं इंडियन डिफेंस की प्रमुख अपडेट्स को। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के अपने अपडेट में हम बात करने वाले एक ऐसे विषय के बारे पर जिसको लेकर चर्चाएं काफी उत्साह के साथ आगे बढ़ाई जा रही हैं, लेकिन क्या प्रैक्टिकली ये चीज़ें भारत के लिए पॉसिबल हैं? क्या जिस प्रोग्राम को लेकर हम उतने उत्साहित हैं ये फीजिबल भी है या नहीं? इस पर आइए डिस्कशन करते हैं। और ये टॉपिक कोई और नहीं बल्कि Su30SM के भारत में प्रोडक्शन को लेकर के है, क्योंकि जब से प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने रूस के दौरे को पूरा किया है उसके बाद से एक रिपोर्ट लगातार मीडिया के गलियारों में सर्कुलेट की जा रही है कि Russia भारत के साथ जो Su30 सीरीज के फाइटर्स हैं इनको भारत में मैन्युफैक्चर करना चाहता है। और ये रिपोर्ट आने के बाद एक नई जो उम्मीद की किरण है वो जगी है और कुछ लोगों ने ऐसा मान भी लिया है कि आने वाले भविष्य में जो Su30 का प्रोडक्शन है ये काफ़ी सुगमता के साथ आगे बढ़ेगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर ये है कि क्या ये चीज़ें वाकई सुगम हैं? क्या भारत एक कॉस्ट इफेक्टिव वे में एयरक्राफ्ट बना पाएगा? क्या मेड इन India Su-30SM जो Russia में बनते एयरक्राफ्ट हैं उनसे सस्ते होंगे? आइए जानते हैं पूरे मामले को डिटेल में। इसमें कोई संदेह नहीं है कि भारत Su30 का एक बड़ा ऑपरेटर है, या यूँ कह लें सबसे बड़ा ऑपरेटर है, और भारत ने ऑलरेडी इन एयरक्राफ्ट्स को लोकली मैन्युफैक्चर किया है, या यूँ कह लें असेंबल किया है नासिक की प्रोडक्शन लाइन में। और भारत ने अपनी रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए कुछ सर्टन पार्ट्स हैं जिनकी मैन्युफैक्चरिंग भी भारत में ही करी है। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि जो भारत Russia के साथ मिलकर फाइटर बनाएगा वो सस्ते होंगे। पूरे मामले को समझने के लिए आपको जो शुरुआती दौर है उस पर आगे आना पड़ेगा। दरअसल आपको बता दें कि Russia इस समय ऐसा चाहता क्यों है। आप सबको पता है कि Russia के ऊपर अलग-अलग प्रकार के तमाम सैंक्शन लगे हैं, जिसके चलते उनकी जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज हैं ये बुरी तरीके से प्रभावित हुई है। सिर्फ Russia ही प्रभावित नहीं है बल्कि पूरी दुनिया की जो एरोस्पेस इंडस्ट्रीज हैं उनमें फ़र्क पड़ा है। और हमने आपको पूर्व की वीडियो में बताया था कि Russia जो निकल और टाइटेनियम एलॉय है इसका एक बहुत बड़ा सप्लायर है और प्रतिबंधों के चलते वो इन चीज़ों को सप्लाई नहीं कर रहा है, जिसके चलते सिर्फ Russia की इंडस्ट्रीज़ नहीं बल्कि वर्ल्ड वाइड जो एरोस्पेस जाइंट हैं वो स्ट्रगल कर रहे हैं, फिर चाहे डसाल्ट हो चाहे एयरबस हो। अब यहाँ पर Russia ये चाहता है, वो खुद तो एक्सपोर्ट नहीं कर सकता क्योंकि उसके ऊपर सैंक्शन लगे हैं, तो भारत की सहायता से इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाना चाहता है। और उनका प्लान ये है कि जो एक्सपोर्ट ऑर्डर मिल रहे हैं Russia को वो India से केटर किए जाए, जहां पर एयरक्राफ्ट का निर्माण भारत में किया जाए और भारत से ही उनको एक्सपोर्ट किया जाए, और ये चीज़ें उनके लिए हेल्पफुल साबित हो सकती हैं। लेकिन भारत के डिफेंस एनालिस्ट ये मानते हैं कि इस समय अगर भारत में जो एयरक्राफ्ट बनाए गए तो बहुत मुश्किल है कि ये रशियन काउंटर पार्ट से कम्पीट कर पाएंगे प्राइस के मामले में, क्योंकि ऑलरेडी अगर आप सुखोई 30 MKI के केस को देखें तो सुखोई 30 MKI खुद अपने रशियन काउंटर पार्ट से प्राइस के मामले में बहुत ज़्यादा डिफरेंस को क्रिएट कर रहा है। इवन रशियन मैन्युफैक्चर्ड एयरक्राफ्ट की तुलना में ये काफ़ी महंगा है जो भारत में बनाया जा रहा है। और सबसे खास बात यह है कि भारत में जो प्रोडक्शन वॉल्यूम है वो इतनी बड़ी नहीं है कि भारत इनका मास प्रोडक्शन कर सके एक बार में, काफ़ी लिमिटेड है और भारत ने अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के ही उद्देश्य से इस प्रोग्राम को हमेशा आगे बढ़ाया था। और ये चीज़ें आगे चल के जो यूनिट कॉस्ट है इसको बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेंगी। ये बात हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि 2019 में उस समय के Minister of State for Defence Subhash Bhamre sir ने ये कहा था या इस चीज़ को हाईलाइट किया था कि जो लो प्रोडक्शन वॉल्यूम है India में, ये इस वजह से है कि भारत अभी भी Russian Original Equipment Manufacturer पर डिपेंडेंट है raw materials के लिए और काफ़ी प्राथमिक जो कंपोनेंट है उनकी सप्लाई के लिए हम डिपेंडेंट हैं, उनका हम लोकल प्रोडक्शन नहीं करते और ये चीज़ें इस पूरे के पूरे प्रकरण को थोड़ा महंगा कर देती हैं और इसके चलते जो यूनिट कॉस्ट है एयरक्राफ्ट की ये ऑटोमेटिकली हाई हो जाती है। और अगर हम इतिहास की भी बात करें तो भारत ने इस प्रकार के जो प्रोडक्शन कैपेबिलिटीज़ है इनको बढ़ाने के लिए चैलेंज का ही सामना किया है और जो कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग है वो कभी भी नहीं रह पाई, क्योंकि अर्ली 2000 में भारत जब Su30MKI को सीधा Russia से इंपोर्ट करता था तो वो Hindustan Aeronautics Limited के द्वारा बनाए गए Su30 की तुलना में काफ़ी ज़्यादा सस्ते होते थे। और यहाँ पर अब अलग-अलग चीज़ों को अगर हम गौर करें, जिसमें inflation हो गई, कॉस्ट डिफरेंस हो गया, ये हमेशा बने रहेंगे। और इस चीज़ को यहाँ पर अगर जो पोटेंशियल कस्टमर है वो बियर कर सकता है तब तो ठीक है, और अगर Russia वाकई ये चाहता है तो एनालिस्ट मानते हैं कि उन्हें भारत को फ्री हैंड देना पड़ेगा और जो चीज़ों को उन्होंने प्रतिबंधित करके रखा है उसका एक्सेस भी भारत को देना पड़ेगा, तभी जाकर के Russia की जो योजना है ये सही रूप से फलीभूत हो पाएगी। अन्यथा इस प्रोग्राम का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि अब इस समय कंपटीशन में ऑलरेडी दूसरे फाइटर्स हैं जो इनसे सस्ते मिल सकते हैं, जो पोटेंशियल बायर्स हैं वो उनको कंसिडर कर सकते हैं, बनस्पत इसके कि वो Su30 जैसे प्लेटफॉर्म पर जाएं जो आने वाले भविष्य में आउटडेटेड हो जाएंगे। और इसीलिए इंडियन जो डिफेंस एनालिस्ट हैं वो ये मानते हैं कि यही सही समय है कि Russia इसमें बढ़ चढ़ के भारत से बात करे और जो मुद्दे हैं उनको रिजॉल्व करे। अब अगर Hindustan Aeronautics Limited की बात करें तो खुद Hindustan Aeronautics Limited इस समय भारतीय वायुसेना के लिए एडिशनल 12 एयरक्राफ्ट का निर्माण करने वाली है, जिसके लिए जो मंजूरी है इन्हें ऑलरेडी प्रदान कर दी गई है। और एक बार जैसे डील फाइनलाइज होती है तो जो नासिक की फैसिलिटी है वहां पर इन एयरक्राफ्ट्स का निर्माण किया जाएगा। और सबसे खास बात यह रहेगी कि ये एयरक्राफ्ट जो होंगे ये अपग्रेडेड सुपर सुखोई स्टैंडर्ड के होंगे, जो कि HAL के द्वारा बनाए जाएंगे। अब यहाँ पर चीज़ें गौर करने वाली ये है कि अगर Sukhoi 30 MKI program यहाँ पर प्रभावित होता है, चीज़ें जल्दी नहीं होती हैं, तो कुछ HAL के अधिकारियों ने मीडिया के दौरान बात करते हुए ये भी कहा था कि ये जो प्रोडक्शन फैसिलिटी है इसको आगे चल के तेजस मार्क टू और एमका जैसे प्रोग्राम के लिए यूटिलाइज किया जाएगा जब सुपर सुखोई अपग्रेड पूरा हो जाएगा और एक लिमिटेड एक्सेस ही होगा जहां पर इन एयरक्राफ्ट्स की मेंटेनेंस और दूसरी चीज़ों को ध्यान में रखा जाएगा। यानी एनालिस्ट ये मानते हैं कि अगर Russia वाकई इसको लेकर गंभीर है तो उन्हें शीघ्र अतिशीघ्र इस प्रोग्राम को भारत के सामने यहाँ पर डिस्कस करना चाहिए। और सबसे खास बात यह है कि वो Su-30SM का या SM2 का जो वेरिएंट एक्सपोर्ट करना चाहते हैं वो एक अलग इंजन के साथ हमें देखने को मिलता है, क्योंकि SM2 की जहाँ तक बात रही तो उसमें सुनने में आया है कि AL41 engine का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि इंडियन मेड जो Su30 है इनमें AL31FP engine इस्तेमाल किया जाता है। तो ये भी अपने आप में एक चैलेंज होगा कि जो इंजन है ये कितनी जल्दी भारत को मिलते हैं। तो कुल मिलाकर चैलेंजेस काफ़ी ज़्यादा हैं। ये प्रोग्राम जाहिर सी बात है काफ़ी सुगम तो नहीं होने वाला और इसमें भारत को भी अब खुल के बात करनी चाहिए, क्योंकि यही वो मौका है जब सारी चीज़ें स्पष्ट हो सकती है, वरना ये सारे प्रोग्राम हमेशा की तरह पेपर पे ही बने रहेंगे जैसे हमारे पूर्व के प्रोग्राम अटके रहते थे। तो आपको क्या लगता है, भारत को यहाँ पर ये डिस्कशन फास्ट फॉरवर्ड करना चाहिए या भारत को यहाँ पर अपनी ज़रूरतों पर ही ध्यान देना चाहिए? क्योंकि अगर हम भारत की बात करें तो खुद अभी फर्स्ट बैच में जो 84 सुखोई 30 MKI का अपग्रेड है, इसके लिए जो फाइनल ड्राफ्ट है वो तैयार कर दिया गया है और शीघ्र अतिशीघ्र Minister of Defence की जो फाइनल अप्रूवल है वो इसको मिल जाएगी, जहां पर इनके अपग्रेड की शुरुआत होगी और धीरे धीरे भारतीय वायुसेना अपने सभी सुखोई 30 एयरक्राफ्ट को सुपर सुखोई स्टैंडर्ड का जो अपग्रेड है वो प्रदान करेगी। इसमें इक्यावन मेजर और माइनर अपग्रेड्स प्रदान किए जाने हैं, जिसमें इनका पूरी तरीके से कायाकल्प होगा और ये नियर फिफ्थ जनरेशन कैपेबिलिटी को प्राप्त करेंगे। और हम ऐसे नहीं बोल रहे, अब यहाँ पर अगर हम एयर फ्रेम को छोड़ दें, क्योंकि जब हम बात स्टेल्थ की करते हैं तो सीधी बात है बहुत सारे लोग इसको एयर फ्रेम से जोड़ देते हैं। स्टेल्थ सिर्फ एयर फ्रेम से ही प्राप्त नहीं होता, बल्कि जो इलेक्ट्रॉनिक्स और एवियोनिक्स हैं ये भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। और ऐसे में सुखोई 30 MKI को विरूपाक्ष रडार का अपग्रेड मिलेगा, जो कि लॉन्ग रेंज की मिसाइल को अटैक करने की जो कैपेबिलिटी है वो प्रदान करेगा। और ऐसे में अस्त्र मार्क थ्री हमारे लिए काफ़ी लीथल वेपन सिस्टम बन जाएगा। इसके अलावा रुद्रम सीरीज की मिसाइल्स भी इसकी पावर को कई गुना बढ़ा देंगी और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सुइट भी इसमें इंट्रोड्यूस किया जाएगा, जो कि सिचुएशनल अवेयरनेस और इसकी जो बैटल सर्वाइबिलिटी है उसको काफ़ी ज़्यादा एनहेंस कर देगा और इसका सीधा बेनिफिट जो मिशन है उसमें हमें देखने को मिलेगा। यानी भारत का प्रोग्राम काफ़ी एम्बिशियस है, लेकिन अब सवाल ये उठता है कि हम कितनी जल्दी इसको यूटिलाइज कर पाएंगे, क्योंकि जहां तक हमें पता है कि आने वाले पंद्रह वर्षों तक ये अपग्रेड चलता रहेगा निरंतर और इसमें सभी फाइटर एयरक्राफ्ट्स को अपग्रेड किया जाना है, जो कि दो हज़ार पचपन से ज़्यादा समय तक भारतीय वायुसेना की सर्विस में रहेंगे और एक संभावित सिक्स जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट से इनको रिप्लेस किया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।